गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स मैं Monika Dwivedi, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के गृह विज्ञान विभाग से। विद्यार्थियों, आज हम आपके एमए होम साइंस प्रथम सेमेस्टर के वस्त्र विज्ञान विषय के अंतर्गत उसकी पहली इकाई वस्त्र तंतुओं का परिचय एवं वर्गीकरण इसके बारे में पढ़ेंगे। विद्यार्थियों, सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि इस इकाई में आप किन किन बिंदुओं के अंतर्गत क्या-क्या पढ़ेंगे। एक सबसे पहले, जैसा कि आपको इकाई से ही अंदाज़ा आ रहा है कि पहले आप वस्त्र तंतुओं का परिचय और वर्गीकरण पढ़ेंगे, अर्थात वस्त्र तंतु क्या हैं, कपड़े से कैसे संबंधित हैं और उन्हें किस तरीके से वर्गीकृत किया जाता है। इसके बाद आप तंतुओं के कुछ गुणों के बारे में भी पढ़ेंगे कि उनके कौन-कौन से गुण होते हैं जो कपड़े को प्रभावित करते हैं या जिनका कपड़े पे प्रभाव होता है। और अंततः आप इसमें वातावरणीय परिस्थितियों का तंतुओं के गुणों पे क्या-क्या प्रभाव होता है, अर्थात जो तंतुओं के मूल गुण हैं क्या वो किन्हीं वातावरणीय परिस्थितियों से चेंज हो सकते हैं, कोई अनुकूल चेंज या कोई प्रतिकूल चेंज, इसमें आप इन दोनों के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं वस्त्र तंतुओं के परिचय से। विद्यार्थियों, वस्त्र तंतु रेशा या रेशा जिसे हम कहते हैं वो वस्त्र की मूल इकाई है। मूल इकाई मतलब सबसे छोटी चीज जिससे वस्त्र बनता है। बहुत छोटा साइज में होगा जिसे आप सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देखते हैं। जब हम इनके शेप साइज की बात करते हैं तो हम इसके लिए सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग करते हैं, क्योंकि आप आँखों से केवल इनको नहीं देख सकते। जहाँ तक इनके आकार और साइज की बात करते हैं, अधिकतर इसमें लंबे होंगे, गोलाकार होंगे या कुछ फ्लैट होंगे, कुछ ऐसे होंगे जिनके सतह पे रेशे होंगे। तो इस तरह से हर तंतु की अपनी अलग-अलग क्वालिटी होती है या गुण होते हैं। तो इस तरीके से हर तंतु का अलग साइज, अलग शेप होता है। अब बात करते हैं अगर हम कि कैसे वस्त्र बनता है, कि तंतु जैसे मैंने आपको बताया है, रेशा जो मैंने आपको बताया उसकी मूल इकाई है, तो इससे वस्त्र कैसे बनता है। तो विद्यार्थियों, तंतु से पहले धागा बनाया जाता है, धागे से कपड़ा बनता है जो आप मार्केट में भी देखते हैं, उस कपड़े से फाइनली वस्त्र का निर्माण किया जाता है, जो भी वस्त्र आपको बनाना होता है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से तंतु से वस्त्र बनने की जो ये प्रोसेस है की जाती है। आइए आगे बढ़ते हैं और पढ़ते हैं तंतुओं का वर्गीकरण। तंतुओं का वर्गीकरण इसलिए भी करना आवश्यक है कि कई अलग-अलग तरीके से तंतु प्राप्त होते हैं, कुछ नेचुरल होते हैं, कुछ मैन मेड होते हैं, अर्थात कुछ प्राकृतिक होते हैं, कुछ मानव निर्मित होते हैं। इसके अलावा हर तंतु का प्राप्ति का स्रोत अलग-अलग होता है, तो इस तरीके से भी हम उनको वर्गीकृत कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो हम वर्गीकरण पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे तंतुओं की लंबाई के आधार पर, अर्थात तंतु की लंबाई के आधार पर दो टाइप से हम तंतुओं को वर्गीकृत करते हैं। एक होते हैं दीर्घाकार तंतु और दूसरे होते हैं लघु आकार, या इन्हें कहते हैं स्टेपल, स्टेपल फाइबर या स्टेपल तंतु। और जो दीर्घाकार होते हैं उन्हें हम फिलामेंट कहते हैं। वैसे तो जो मैक्सिमम प्राकृतिक तंतु होते हैं, अर्थात जो प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं, वो स्टेपल तंतु होते हैं। प्राकृतिक तंतु में जो केवल एक सिल्क है, सिल्क जो रेशम है, वो ही एक फिलामेंट तंतु में आता है, क्योंकि सिल्क जो तंतु होता है उसकी लंबाई बहुत ज़्यादा होती है, तो इसलिए इसको फिलामेंट तंतु में रखा जाता है। और जो स्टेपल तंतु होते हैं, इसमें जो लंबाई होती है वो लगभग आधे इंच से पंद्रह अठारह इंच तक होती है, जो कि आपके स्टेपल तंतु में आते हैं। और सारे ही लगभग सारे प्राकृतिक तंतु इसी कैटेगरी में आते हैं। और फिलामेंट में कौन आते हैं? जो हम कृत्रिम रूप से बनाते हैं, क्योंकि ये हमारे हाथ में होता है कि हम तंतु की लंबाई कितनी रखें, क्योंकि ये बनाए जा रहे हैं कृत्रिम विधि द्वारा, मानव द्वारा निर्मित किए जा रहे हैं, तो इस पे आपका कंट्रोल होता है। लेकिन नेचुरल जो तंतु होते हैं उन पे आपका कंट्रोल नहीं होता है, तो वो जैसे नेचुरल जो उनकी लेंथ होगी वही रहेगी। इसके अलावा जो प्राकृत जो हमें प्राप्ति के स्रोत हैं, अर्थात किस तरीके से वो तंतु हमें प्राप्त हो रहा है, उसके आधार पे भी हम दो तरीके से इसको विभाजित कर सकते हैं। एक है प्राकृतिक तंतु, एक है मानव निर्मित तंतु। अब प्राकृतिक तंतु भी तीन तरीके से आगे को पुनः विभाजित किए जा सकते हैं, जैसे वनस्पतिक तंतु, जांतविक तंतु, खनिज तंतु। अब वनस्पतिक तंतु कौन से होते हैं? जैसे कि नाम से ही अंदाज आ रहा है कि जो वनस्पति से, अर्थात पेड़ों से, फूल से, पत्तियों से, छालों से, इन चीज़ों से प्राप्त होते हैं, इन्हें वानस्पतिक तंतु कहते हैं। और जांतविक तंतु कौन से होते हैं? जो जंतुओं से प्राप्त होते हैं, चाहे वो सिल्क हो, चाहे वो ऊन हो, तो इस तरीके से ये सब तंतु जो हैं वो जांतविक तंतु में होंगे। और खनिज तंतु जो हमें खनिजों से प्राप्त होते हैं, इसका एग्जाम्पल एस्बेस्टस होता है। और वानस्पतिक तंतु, इनके एग्जाम्पल होते हैं कपास होता है, लिनन होता है, जूट होता है, ये सब प्राकृतिक वानस्पतिक तंतु हैं। ठीक है, इसके बारे में हम आगे डिटेल में आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे। अब जो मानव निर्मित तंतु होते हैं, मानव निर्मित तंतु भी दो प्रकार के होते हैं, पुनरुत्पादित मानव निर्मित तंतु और वास्तविक मानव निर्मित तंतु। अब पुनरुत्पादित मानव तंतु, मानव निर्मित तंतु क्या होते हैं? जो बनते तो प्राकृतिक पदार्थों से ही हैं, लेकिन प्राकृतिक रूप से पाए नहीं जाते, जिन्हें कुछ रासायनिक क्रियाओं और रसायनों द्वारा उनका रिएक्शन करा के और उन्हें पुनः प्राप्त किया जाता है। अब इसके एग्जाम्पल आपको हैं, जैसे रेयॉन है, एसीटेट है, ये दोनों ही तंतु जो हैं वो पुनरुत्पादित मानव निर्मित तंतु हैं। अर्थात हैं तो ये नेचुरल सोर्सेज से प्राप्त हो रहे हैं, लेकिन कुछ क्रियाएं, कुछ रिएक्शंस इसमें कराई जा रही हैं जिससे हमें ये तंतु प्राप्त होते हैं। अब एक होते हैं वास्तविक मानव निर्मित तंतु। ये तंतु पूर्ण रूप से रासायनिक तत्वों से प्राप्त होते हैं, अर्थात केमिकल्स से बने हुए होते हैं। इनमें कोई भी प्राकृतिक वस्तु नहीं होती है, जैसे नायलॉन। नायलॉन एक पूर्ण रूप से वास्तविक मानव निर्मित तंतु है जो लैब्स में केमिकल्स के द्वारा रिएक्शंस के केमिकल जो डिफरेंट केमिकल्स हैं उनकी रिएक्शंस के द्वारा बनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, अब हम पढ़ते हैं तंतुओं के गुणों को। अब तंतुओं के गुण मूल रूप से दो प्रकार के होते हैं, प्राथमिक गुण और द्वितीयक गुण। अब बात करते हैं सबसे पहले प्राथमिक गुणों की, जिसमें सबसे पहले हम बात करेंगे तंतु की लंबाई की, जो हमने इस लेक्चर के शुरुआत में भी बात की थी कि तंतु, हर तंतु की लंबाई अलग-अलग होती है, चाहे वो नेचुरल तंतु हो, चाहे वो मानव निर्मित तंतु हो, प्राकृतिक तंतु में भी वो चाहे वानस्पतिक हो, जांतविक हो, खनिज तंतु हो, हर तंतु की अपनी अलग-अलग विशेषता होती है और अलग-अलग लंबाई होती है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं कि ये जो लंबाई होती है तंतु की किस तरीके से वस्त्र को प्रभावित करती है, अर्थात वस्त्र जो फाइनल आपका प्रोडक्ट है उसको कैसे वो चेंज कर सकती है, कैसे इफेक्ट कर सकती है उसको। तो जो तंतु की लंबाई होती है वो आपके वस्त्र की मजबूती को भी डिसाइड करेगी कि कितना मजबूत वो वस्त्र होगा, क्योंकि अगर छोटे-छोटे तंतुओं से बना हुआ वस्त्र होगा तो एक तो उसमें बॉबलिंग अर्थात जो पिलिंग होती है वो बहुत जल्दी हो जाएगी, और दूसरा उसके जल्दी से ख़राब होने का डर रहेगा क्योंकि वो छोटे-छोटे तंतुओं को जोड़-जोड़ के बनाया जाएगा। इसकी जगह पे अगर कोई लंबा तंतु होगा तो उसका उससे बना हुआ वस्त्र मजबूत होगा। तो और एक और है चिकनी सतह होगी उसकी, क्योंकि वो एक सिंगल उससे बनेगा तंतु से, तो वो उसकी जो ऊपरी सतह होगी वो भी आपको चिकनी लगेगी। इसके अलावा लस्चर मतलब चमक, अगर आपका तंतु एक सिंगल तंतु है तो वो बहुत अच्छी चमक लिए हुए भी होगा। इसके अलावा अगर तंतु की लंबाई कम हो, अर्थात वो बहुत ज़्यादा लंबा नहीं है तंतु, जो प्राकृतिक तंतु होते हैं मूल रूप से, उनसे बने हुए वस्त्र कैसे हो जाते हैं, जैसे खुरदुरे हो जाएंगे और इर्रेगुलर होगी उनकी जो ऊपरी सतह होगी वो असमान होगी, मतलब सॉफ्ट नहीं लगेंगे आपको हाथ से छूने पे। तो इसलिए जो फिलामेंट तंतु होते हैं, जो लंबे तंतु होते हैं, उन्हें आप जब उनसे आप वस्त्र बनाते हैं तो वो बहुत अच्छा चिकना बनता है और बहुत एक समान बनता है। और बाकी हम फिलामेंट तंतु क्या होते हैं, स्टेपल तंतु क्या होते हैं, हम ये पढ़ चुके हैं।
फिलामेंट तंतु में जो होता है इसकी लंबाई यार्ड्स या मीटर्स तक होती है। जैसा कि हमने बताया कि सिल्क जो है एक प्राकृतिक तंतु है, लेकिन उस वो फिलामेंट है, अर्थात उसकी लंबाई बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन इसी इसी जगह जो अन्य प्राकृतिक तंतु हैं वो सब स्टेपल तंतु हैं, जो आधे इंच से लेके 18 इंच तक जिनकी लंबाई होती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं तंतु मजबूती, जो कि तंतु की अगली विशेषता है। जो आपकी प्राइमरी जो उसकी विशेषता है उसमें हम बात कर रहे हैं। वस्त्र तंतु की जो मजबूती होती है उसका अर्थ तंतु की क्षमता या टेनेसिटी से होता है। वह जो तंतु की मजबूती है वो तंतु के आकार और लंबाई पे निर्भर करती है, और किसी वस्त्र की मजबूती भी उस जो तंतुओं से, जिन तंतुओं से मिलके बना है उन तंतुओं की क्वालिटी, अर्थात जो तंतु के गुण होंगे वही वस्त्र के गुण होंगे। अगर तंतु कमज़ोर है तो वस्त्र भी कमज़ोर होगा, अगर तंतु मजबूत है तो वस्त्र भी मजबूत होगा। तो मेन बात यह है कि क्योंकि इकाई ही तंतु है तो जैसी जो तंतु की जितने गुण होंगे, जितनी क्वालिटीज होंगी, वो सब उस कपड़े में आएंगी। आ, इसके अलावा आ, कुछ तंतु क्या होते हैं कि जो मॉइस्चर को जब एब्जॉर्ब कर लेते हैं तो वो कमज़ोर हो जाते हैं, और कुछ मॉइस्चर एब्जॉर्ब करके मजबूत हो जाते हैं। जैसे सारे, लगभग सारे वानस्पतिक तंतु जो होते हैं वो जब आर्द्र अवस्था अर्थात मॉइस्चर गेन कर लेते हैं तो मजबूत हो जाते हैं, और जो मानव निर्मित तंतु होते हैं वो इसी परिस्थिति में कमज़ोर हो जाते हैं। तो जैसे रियान है, एसीटेट है, जो मानव निर्मित तंतु हैं वो इस परिस्थिति में कमज़ोर हो जाएंगे, अर्थात अगर वो भीगा हुआ है, वो कपड़ा गीला है तो वो कपड़ा कमज़ोर होगा। कौन सा? मानव निर्मित तंतु। लेकिन इसी के विपरीत जो नेचुरल है, जो प्राकृतिक तंतु है, वो और स्ट्रांग हो जाएंगे। अगली जो गुण है, अगला जो गुण है वो है परस्पर जुड़ने की क्षमता अर्थात कोहेसिवनेस। यह तंतु की वह योग्यता है जिसमें कताई के समय वो आपस में जुड़ते हैं, अर्थात जब फाइबर से थ्रेड बन रहा होता है, कताई हो रही होती है, धागा बन रहा होता है, तो उस समय वो आपस में कितना अच्छे से जुड़ रहे हैं, वो अच्छे से, जितना अच्छे से जुड़ेंगे उतना एक रेगुलर थ्रेड बनेगा। ठीक है, तो तंतु की ये जो क्वालिटी है वो भी वस्त्र को मजबूत बनाने में बहुत एक बड़ा रोल प्ले करती है। बहुत आवश्यक है कि अच्छी सी अच्छी कोहेसिवनेस होना किसी तंतु में। अगली जो क्वालिटी है वो है लोचमयता। लोचमयता अर्थात मुड़ने या लपेटने की क्षमता, अर्थात वो कितने अच्छे से मुड़ पा रहा है, कितने अच्छे से एक दूसरे में, एक थ्रेड दूसरे थ्रेड या एक तंतु दूसरे तंतु से जुड़ रहा है बिना टूटे, तंतु ना टूटे और वो कहीं को भी घूम जाए, तो वह उतनी ही अच्छी लोचमयता वाला तंतु कहलाएगा।
अब आ जाते हैं द्वितीय गुणों की ओर। द्वितीय गुणों में सबसे पहले हम पढ़ेंगे रंग। जो प्राकृतिक रूप से जो तंतु आप देखते हैं, आप जो कपड़ा पहनते हैं वो डिफरेंट कलर में होते हैं, ठीक है, कोई लाल, कोई पीला, कोई हरा, लेकिन जो तंतु होता है वो इस कलर का नहीं होता है। तंतु आपको अधिकतर या तो बहुत लाइट वाइट कलर का मिलेगा या लाइट ग्रे होगा, क्रीम कलर का होगा, और मतलब उसमें कोई शाइन नहीं होगी, बिल्कुल रॉ जो तंतु होता है वो इस तरीके का होता है। उसके बाद उसे फर्दर कर्लिंग की जाती है या फिर उसमें लस्चर डाली जाती है, तो इस इस तरीके से जो फाइनल आपका प्रोडक्ट है, जो फाइनल वस्त्र है वो चेंज हो जाता है। लेकिन मूल रूप से जो तंतु है उसमें कोई कलर नहीं होता है, वो बहुत ही रॉ होता है, बिल्कुल रफ होता है। तो इस तरीके से उसमें कई सारे चेंजेस लाके उसे हमारे जो पहनने वाले वस्त्र हैं, जो कपड़े हैं, उनको देखेंगे आप, उनमें एक अलग चमक होती है, एक ब्राइट कलर होता है, या कलर जैसा भी हो कोई कलर होता है, लेकिन तंतु में कोई कलर नहीं होता है। लस्चर जो सेकंड गुण है आपका वो है लस्चर। जैसे मैंने अभी आपको बताया, चमक जो तंतु होते हैं उनमें प्राकृतिक रूप से जो पाए जाते हैं, जो मानव निर्मित तंतु हैं उनमें तो आप कुछ भी इंपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन जो मूल रूप से पाए जाने वाले तंतु हैं वो जो होते हैं आपके बहुत ज़्यादा ब्राइट या बहुत ज़्यादा चमक वाले नहीं होते हैं। क्योंकि चमक क्या होती है, चमक किसी भी वस्तु या किसी भी, अब जैसे हम तंतु की बात कर रहे हैं तो किसी भी तंतु के प्रकाश को परावर्तित करने की क्षमता है, अर्थात वो जितना अच्छा प्रकाश को परावर्तित करेगा उतनी अच्छी उसकी चमक होगी। अब हम लोग क्या करते हैं, जो मानव निर्मित तंतु होते हैं वो कैसे अच्छी चमक वाले होते हैं, उनमें कुछ ना कुछ केमिकल्स मिलाए जाते हैं। जैसे एक केमिकल है टाइटेनियम डाइऑक्साइड, इसे भी तंतु में मिला के उसकी चमक को इंक्रीज किया जाता है, बढ़ाया जाता है, ताकि वो अट्रैक्टिव लग सके और आगे की जो फर्दर प्रोसेस है वो कम हो जाए। क्योंकि अगर आपके हाथ में है कि आप उसमें चेंजेस कर सकते हैं तो आप उसमें चेंजेस कर लीजिए, क्योंकि आगे भी आपको उसमें करना ही है, क्योंकि आप उतना रॉ उतने रफ तंतु से आप कोई कपड़ा नहीं बनाएंगे। इसीलिए अलग अलग टाइप की परिसज्जाएँ की जाती हैं, जिनके बारे में हम आगे अभी आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे। अगली जो क्वालिटी है, अगला जो गुण है वो है आकार। जैसे हमने पहले ही बताया कि हर तंतु का अपना अलग शेप होता है, अलग लेंथ होती है, और हम कैसे ज्ञात करते हैं इसको, हम इनकी अनुदैर्ध्य या फिर अनुप्रस्थ काटों के द्वारा। तंतु को या तो अनुदैर्ध्य इसमें काटा जाए या अनुप्रस्थ काट उसकी की जाए तो उसका जो स्ट्रक्चर है, उसका जो शेप है वो आपको पता चल जाएगा। और ये आप कैसे कर सकते हैं, सूक्ष्मदर्शी की मदद से। आप खुद से काट के नंगी आंखों से इसको नहीं देख सकते हैं, ठीक है, इसके लिए आपको सूक्ष्मदर्शी की मदद लेनी होती है। इसके बाद है डायमीटर। अब जैसे शेप अलग होता है, लेंथ अलग होती है, ऐसे हर तंतु का डायमीटर भी अलग अलग होता है। क्योंकि इस मुख्य रूप से प्राकृतिक तंतु में तो हर भाग का, हर पोर्शन का डायमीटर अलग अलग होता है, क्योंकि वो अनियमित होते हैं। वो जैसे आपको प्राकृतिक रूप से मिले वो आपने वैसे ही प्रोसेस किया। अगर आप उसको वैसे ही प्रोसेस करके उसका डायमीटर नापेंगे तो वो हर थोड़ी थोड़ी जगह पे उसका डायमीटर कहीं मोटा होगा, कहीं पतला होगा, तो उसका डायमीटर हर जगह पे अलग अलग होगा।
नेक्स्ट है सरफेस कंटूर या फिर स, जो सतह की रूपरेखा। तो सतह की रूपरेखा मतलब कैसी सतह है उसकी, चिकनी है, दांतदार है, खुरदरी है, रोएदार है। अभी जब हम आगे आने वाले लेक्चर्स में हर तंतु के बारे में अलग से पढ़ेंगे तो आपको ये चीज़ डिटेल में बताई जाएगी कि किसकी रूपरेखा, किसकी सतह, कौन से तंतु की कैसी होती है। फिलहाल हम एक केवल इंट्रोडक्शन दे रहे हैं कि अलग-अलग तरह की रूपरेखा या अलग-अलग तरह की सरफेस तंतुओं में होती है। इसके अलावा अगला गुण है क्रीम्प। क्रीम्प जो है तंतुओं की क्रीम को तंतुओं की लंबाई में बुनाई, झुकाव, ऐंठन या घुंघराला, मतलब घुंघरालापन या कहीं पे बुनाई करते समय कि, किस तरीके से वो उस एक दूसरे में जुड़ रहे हैं, किस तरह से घूम रहे हैं, कितनी ऐंठन है, इस, इस जो क्वालिटी को आप क्रीम्प कहते हैं तंतु की, बिना टूटे, इसमें तंतु टूटना नहीं चाहिए, तो वो उतनी अच्छी क्रीम्प वाला तंतु कहलाता है। अगला है लोचमयता पुनर्प्राप्ति एवं फैलाव, अर्थात है लोचमयता पुनर्प्राप्ति, जैसे कि आप नाम से ही समझ जा रहे हैं कि अगर आपने तंतु को खींचा तो वो कितनी जल्दी अपनी पुनरावस्था में आ गया, ठीक है, तो ये आपकी लोचमयता पुनर्प्राप्ति है। और जिस तंतु की जितनी अच्छी लोचमयता पुनर्प्राप्ति होगी वह उससे बना हुआ वस्त्र उतना ही अच्छा और उतना ही सजीला, मतलब वो आपको उतना ही कंफर्ट देगा, वो उतना अच्छा जो तंतु है वो उतना अच्छा कपड़ा बनाएगा। फिर आते हैं क्रीप। क्रीप होती है जो लोचमयता को स्थगित करती है और खिंचाव के बाद इसमें क्या होता है कि वस्त्र खिंचाव के बाद धीरे-धीरे अपने स्थान पे आएगा, आएगा तो सही, अपनी पूर्व अवस्था को प्राप्त तो करेगा, लेकिन बहुत धीरे-धीरे करेगा। नेक्स्ट है प्रतिस्कंदता या रेजिलियंसी। प्रतिस्कंदता से अभिप्राय क्या है? तंतुओं के मोड़ने, सिकुड़ने या विकृतता, कोई भी चेंज आने के पश्चात अपना वास्तविक रूप में आने की क्षमता। अब जो लोचमयता है वो क्या थी, आपने उसे खींचा और वो पुनः अपने उसमें आया, अपनी उस अपनी पूर्व अवस्था को प्राप्त किया। इसमें है मोड़ा, सिकोड़ा या फिर मतलब कम किया, ठीक है, उसकी जो नेचुरल लेंथ है या नेचुरल जो उसका साइजेस है उसको सिकोड़ने के बाद वो वापस अपने रूप में आया, इसे आप कहते हैं रेजिलियंसी। ओके, इसके बाद है एकरूपता। एकरूपता जैसे हमने अभी बताया कि जो प्राकृतिक तंतु होते हैं वो बहुत ही अनियमित होते हैं, वो कहीं लम कहीं मोटे होंगे, कहीं पतले होंगे, तो जो नेचुरल तंतु है वो एकरूपता में थोड़ा कम होता है और जो मानव निर्मित तंतु है वो आपके क्योंकि कंट्रोल में होते हैं तो वो आप एक समान उनको बनाते हैं। आयामी स्थिरता अर्थात डायमेंशनल स्टेबिलिटी, एक तंतु ना खींचे ना सिकुड़े, ठीक है, तो इसे क्या कहते हैं आयामी स्थिरता, कि वो ना तो खींच रहा है और ना ही सिकुड़ रहा है। ये भी अच्छी क्वालिटी है कि ऐसे वस्त्रों पे आपको आयरन करने की आवश्यकता कम पड़ेगी, क्योंकि वो ना सिकुड़ रहा है और ना ही, कहते हैं ना कि कभी-कभी आपने किसी कपड़े को पहनने में सुना होगा कि इस पर सिलवट नहीं पड़ती या इसमें आयरन की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो ऐसे कपड़ों की आयामी स्थिरता बहुत अच्छी होती है, ठीक है। अगली जो क्वालिटी है वो है घिसावट प्रतिरोधकता।
घिसावट प्रतिरोधकता नाम से ही जाहिर है कि घिस, घिसने, जैसे आपने कपड़ा पहना, ठीक है, आप लंबे टाइम से कपड़ा पहन रहे हैं, आप देखते हैं उसकी सतह पे कुछ कभी रोए दिख जाते हैं या कहते हैं अरे यार ये कपड़ा पहनते पहनते घिस गया। इस टाइप की जो क्वालिटी होती है वो क्या कहलाती है? घिसावट। ये घिसावट है। अब जो कपड़ा उसके लिए जितना प्रतिरोधक होगा वो घिसावट प्रतिरोधकता का गुण है। अर्थात आप उस कपड़े को पहनेंगे, सालों साल पहनेंगे, लेकिन उसमें ऐसा कहीं से कपड़ा ना घिसने से पतला होगा, ना उस पर पिलिंग होगी, तो वो कपड़ा जैसा है वैसा ही बना रहेगा लंबे समय तक। इसके बाद अगली जो क्वालिटी वो है पिलिंग। ये तो अक्सर आपने देखा है, जो आप वुलन वूल्स में ये ज़्यादा होता है, गांठा गांठें उठना कहते हैं कि जैसे ही आप उसको पहनते हुए कुछ समय होता है उसकी सरफेस पे कुछ बॉल्स जैसी बन जाती हैं, इन्हें पिलिंग कहते हैं या गांठें उठने की समस्या। ये अधिकतर नेचुरल तंतुओं में होती है क्योंकि वो तंतु बहुत छोटे होते हैं और जैसे समय के साथ साथ आप उन्हें पहनते जाते हैं तो वो क्या होते हैं, आपस में खुल जाते हैं और वो तंतु इकट्ठा होकर सरफेस पे इकट्ठा हो जाता है। अच्छा, इसमें क्या होगा कि अगर बहुत मजबूत तंतु नहीं है तब तो वो वस्त्र से अलग हो जाएगा और वो जो आपका गांठ बनी है या जो पिलिंग हुई है वो साफ हो जाएगी, कपड़ा एज it is पुराना जैसा हो जाएगा। लेकिन अगर वो तंतु मजबूत है तो वो एक तो पिलिंग करेगा और वो वस्त्र से अलग भी नहीं होगा, तो क्या होगा, वस्त्र की सतह पर छोटी छोटी गांठें जैसी दिखने लग जाएंगी, जो वस्त्र को बहुत ही भद्दा बना देती हैं, जो वस्त्र बहुत ही खराब लगने लगता है। इसके बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे कि कौन सी प्रोसेसेस हैं जिनसे हम इसको कंट्रोल करते हैं। नेक्स्ट जो क्वालिटी है वो है एब्जॉर्बेंसी अर्थात अवशोषकता। आपने सुना होगा कि हम अक्सर ही कहते हैं कि गर्मियों में कॉटन के वस्त्र पहनने चाहिए, कपास से बने वस्त्र क्यों पहनने चाहिए, कभी आपने सोचा है? कि क्योंकि जो कपास होता है वो बहुत ही अच्छा अवशोषक होता है, वो आपके शरीर से आपके पसीने को, जो भी मॉइस्चर होता है उसको तुरंत ही एब्जॉर्ब कर लेता है और उसको फिर बाहर से जो एयर होती है उससे वो खुद भी सूख जाता है। तो इससे क्या होता है कि आपके बॉडी पे पसीना नहीं रहता, तो ये आपको गर्मी जो आपके कम करने में बहुत सहायक होते हैं। तो इस तरीके से एब्जॉर्बेंसी जो है वो वस्त्र की क्वालिटी को इफेक्ट करती है। नेक्स्ट क्वालिटी है विकिंग। इस विशेषता वाले कपड़े के दो काम होते हैं। एक तो कपड़े की बाहरी सतह पर पसीने को तेजी से ले जाना, मतलब एब्जॉर्ब करना तुरंत, और दूसरा तेजी से सुखा भी लेना। अक्सर ये कौन से कपड़े होते हैं जो आप स्पोर्ट्स वेयर पहनते हैं। स्पोर्ट्स वेयर अक्सर ऐसे होते हैं जो आपकी बॉडी से पसीना भी एब्जॉर्ब करते हैं और उसे तुरंत ही एटमॉस्फेयर पे रिलीज भी कर देते हैं। खुद कपड़ा गीला भी नहीं होगा और आपकी बॉडी भी भीगी हुई नहीं रहेगी। तो जो अच्छी विकिंग वाले फैब्रिक होंगे उनको आप देखिएगा रनिंग में, स्पोर्ट्स वेयर में, जिम जो क्लोथ्स होते हैं उनमें ये यूज़ किए जाते हैं। नेक्स्ट है विद्युतीय चालकता। विद्युतीय चालकता आ, मतलब होता है कि जो आपके चार्जेस होते हैं, विद्युत चार्ज होता है उसको हस्तांतरित करने की क्षमता। कभी-कभी आपने महसूस किया होगा कि आप जब कभी किसी कपड़े को अचानक से छूते हैं तो एक झटका सा लगता है। तो वो क्यों लगता है? क्योंकि उस कपड़े की विद्युत चालकता जो स्थानांतरित करने की क्षमता है वो सही नहीं होती है। इससे क्या होता है, फाइनली आपको वो झटका फील होता है, वो उसको रिलीज नहीं करता है।
तो इस तरीके से विद्युत चालकता भी कपड़े की या फिर तंतु की एक क्वालिटी है। नेक्स्ट है ज्वलनशीलता। कुछ तंतु जैसे हम अभी पढ़ेंगे, इनके जब हम टेस्टिंग करते हैं, बर्निंग टेस्ट करते हैं, तब आपको इसकी क्वालिटी बताएंगे कि कुछ तंतु आग के पास ले जाने पे जलते हैं, कुछ नहीं जलते हैं, कुछ मेल्ट होते हैं। तो अलग-अलग क्वालिटी होती है हर तंतु की कि वो कैसे जलता है। जैसे आपने सुना होगा, कहते हैं कि खाना बनाते समय नायलॉन का वस्त्र नहीं पहनना चाहिए, क्योंकि नायलॉन में बहुत जल्दी आग लगती है, वो एकदम आग पकड़ता है और मेल्ट, वो राख भी नहीं बनती है, मेल्ट होके आपकी सतह पे चिपक सकता है। तो इसलिए हर कपड़े की अलग-अलग क्वालिटी है, उसके हिसाब से उसका अलग-अलग यूज़ निर्धारित किया गया है। तो शिक्षार्थियों, आज के लेक्चर में इतना ही। अभी आपने इकाई, इस इकाई में पढ़ा कि कौन तंतु क्या होते हैं, ठीक है, उनका वर्गीकरण पढ़ लिया, इनके प्राथमिक द्वितीयक गुण पढ़ लिए। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे कि कैसे वातावरणीय परिस्थितियां जो हैं इनके इन गुणों को प्रभावित करती हैं, जिनके इनके यूज़ में और इनकी क्वालिटी में डिफरेंस आता है। धन्यवाद।